हेलो माई डियर स्टूडेंट्स वेलकम तू दा आई एम बी एज़केशन आजके इस वीडियो में हम कर रहे हैं क्लास 11 बायलोजी चैप्टर नमबर 17 ब्रीधिंग एंड एक्सचेंज ओफ गैसिस को स्टार्ट कर रहे हैं और यह हमारा लेक्चर रहेंगे वो प्योर एंसिया सलुआ वापर भी वन 16 फेज 1 में 3, 16 फेज 2 में 2, 17 में 1, 18 में 3, 19 में 2, 19 जो उडिशा स्टेट के लिए वापर के वल 1, नी 2020 फेज 1 में 2 और नी 2020 फेज 2 में भी 2 क्योशन आ चुके हैं यह सभी क्योशन जिस भी टोपिक से जहां से भी आया होंगे यह सभी क्योशन अब ड इत्रोडक्शन जो पैराग्राफ होता है वो देखेंगे देन हम बात करेंगे रैस्पिरेटरी और गर्ण्स और यहां पर जो अलग अलग अर्गिनिजम्स होती हैं जो लिविंग और गराफ रहेगा वो सारा का सारा हमारा एनिमल किंग्डम से लिंक रहेगा अगर आपको किंग्डम आता है तो आपको चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी देन हम बात करेंगे human respiratory organs के बारे में और उसको हम डिटेल में discuss करेंगे आज का जो लेक्चर है यहां से गेसिज को हम बोलती है breathing simple से यह मतलब समझ लीजी आप यानि जो हम oxygen बाहर से लेंगे हमारे lungs तक जाएगी और वहां पर जो है वो carbon dioxide वह वापी से बाहर आएगी तो यह सब जो process होता है उसको हम बोलते है breathing exchange of gases भी easy को बोलेंगे अब उसके बाद क्या होगा यहां से आगे ज हैल तक जो process से थ्रू जिस process के थ्रू जो वो gases जाएगी वो भी आ जाएगा आपका exchange of gases में तो यह आपको चीजे समझ में आ चुकी होगी breathing and exchange of gases में simple सा समझ में आ चुका हुआ heading का क्या मतलब हो गया ओके अब हम जो first paragraph देखने वाले हैं यहां पर simple सा यही बताया जाएगा क क्या difference होता है इससे पहले यहां पर यह एक चीज़ और भी बताएंगे वो यह बताएंगे कि जो हमारा chapter था respiration in plants human physiology के अंदर वहां पर हम पढ़ते भी हैं कि respiration क्या होता है क्या कि उसमें अलग अलग process होते हैं कैसे एक जो food particle होता है उसमें oxygen का use करके हम energy बनाते हैं और वहा बाहर निकालते हैं वो complete process तो आपका कहलाता है respiration और breathing आपका normally कहलाता है exchange of gases यानि gases वहाँ पर गई है cell के पास और वहाँ पर जब carbon dioxide बनी है तो उसको बलाकर बाहर चोड़ दिया है यह चीज़ आपकी कहलाती है breathing ओके तो अब आपको समझ में आ चुका हो देखिए as you have read earlier यह बात कर रहा है यहाँ पर कौन से chapter respiration in plants plant physiology के अंदर उस chapter के oxygen is utilized by the organism to indirectly break down the simple molecule like glucose amino acid fatty acid etc to derive energy to perform the various activities यानि simple सा है कि हम oxygen का use करते हैं और जो हमारे पास molecules है जो हमने food digest किया है उसके बाद जो molecules आए है simpler molecules तो वहाँ पर वो जो हमारे molecules है उनको break down करके और वहाँ से क्या निकालना energy जो है उसको बाहर निकालना ताकि हम activities को perform कर पाएं carbon dioxide which is harmful is also released during the above catabolic reaction अब देखिए two type की reaction होती है हमारा ऐसा आपने अगर the living world chapter पढ़ाओगा तो महाँ पर आपने एक चीज़ पड़ी थी metabolism metabolism reaction metabolism reaction जो अगर किसी भी living organism के अंदर है इसका मतलब वो completely क्या है आपका living organism तो यहाँ पर ये चीज़ क्या होती है what is metabolism metabolism के अंदर mainly दो reaction होती है energy क्या होती है released होती है अगर हम कुछ simple molecule लेकर और उनका अगर complex बनाएंगे तो वो anabolism कहलाएगा और वहाँ पर हमें energy देनी पड़ेगी energies given वहाँ पर energy हमें देनी पड़ेगी बट यहाँ पर यह catabolic process है और catabolic भी क्या होगा energy जो हो है released होगी इसका simple आप ऐसे समझ सकते हो आपने कभी देखे मतलब बहुत ज्यादा मई जून का महीना है काफी गर्मी है काफी hot weather weather है तो आप खाना खा रहे तो आपको ज्यादा गर्मी लगने लगती है आपने कभी यह notice किया होगा अगली बार करके देखना जब आप खाना खा रहे हो it is therefore evident that oxygen has to be continuously provided to the cells and CO2 produced by the cells have to be released out तो यह process तो हमारे अंदर चलता रहेगा हम आप भी समझते हो यह आप खाना दिन में तिन टाइम तो खाते हो उसके बीच में कभी snacks खा लिए कभी कुछ खा लिए कभी कुछ खा लिए कभी कुछ खा लिए वो अलग है यानि आपकी body के अंद बना नहीं उसमें मलत कोन करेगा oxygen करेगा तो यह जो process है वो continue चलता रहेगा और अगर वो process continue चलता रहेगा तो वहाँ पर carbon dioxide भी आपके सरीर में बनती रहेगी तो उसको भी फिर बाहर निकालना पड़ेगा this process of exchange of oxygen from the atmosphere with CO2 produced by the cell is called breathing तो यही जो हमारा process होता है यानि हम oxygen को लेकर जाएंगे और वहाँ से जो carbon dioxide बनी है उसको लेकर बाहर आ जाएंगे यही आपका कहलाता है breathing commonly known as respiration अब देखिए मैं आपको बता चुँआ हूँ respiration में यह difference बताएंगे बट इसी lecture के last में से यह बताएं है कि respiration में मैं ले difference कहता है तो आप यह समझ लेना breathing का मतलब होता है मैं ले exchange of gases और respiration का होता है कि with the help of oxygen we produce energy वो जो प्रोसेस होता है वो तापका respiration place your hands on your chest you can feel on the chest moving up and down you know that it is due to the breathing how do we breathe the respiratory organ and the mechanism of breathing are described in this chapter simple सा यह समझे में ली आप क्या करते हो आप जो respiration करते हो वहाँ पर वो diaphragm का ही बस use करते हो मतलब आप बैठे हो बैठे हो और आप active breathing कब करते हो active breathing मतलब अगर जैसे योगा अगरा कर रहा तो आपको बोलते है कि long breathe in और फिर out तब आप क्या करते हो वहाँ पर lungs का use करते हो अगर आप lungs का use करते हो तो जादा oxygen अंदर जाती हो जादा अगर oxygen जाती है तो यहां पर क्या होता है आपको active थोड़ा सा मैसूस होता है तो अभी भी आप ऐसा करके देख सकते हो deep breathe in deep breathe out इसे oxygen की supply अच्छी होती है और आप active भी रहते हो तो जब आप breathe in करते हो तो आप देखोगे chest cavity वह बाहरा जाती है चलिए ठीक है चलिए अब हम बात करने वाले है respiratory organs के बारे में respiratory organs किसके देखेंगे animal kingdom के अंदर जो अलग-अलग phylum थी उनके बारे में कि उनके अंदर कौन से होते हैं कैसे होते हैं क्या हो चुका है वो भी आप देख सकते हो two to three hour में complete होते हैं आपका anxiety से तो यहाँ पर हम बात करने वाले respiratory organs तो वहां पर हम अलग-अलग phylum पढ़ते हैं animal kingdom के अंदर कौन सी पौरिफेरा सीलेट्रेटरेटर डिनोफॉर अप्लेडियल मंती इसकल मंतीस अनलीड अथ्रोपोड़ मोलिसकाई काइन अदर मठ है में kodita kodita यह सारी हम phylum पढ़ते हैं तो यहाँ पर उन phylum के अंदर होते हैं अलग-अलग organism और अलग-अलग phylum के अंदर अलग-अलग system होता है किसे में cellular किसी में tissue किसे में organ किसे में organ system तो यहाँ पर उसी हिसाब से respiratory organ भी तो होंगे से मज़ मे ब्रीधिंग वेरी एमोंग डिफरेंट ग्रूप ओफ एनिमल्स डिपेंडिंग मेंली ओल दियर हैबिटेट्स लेवल ओफ और्गिनाजिशन सिंपल साइब कि वहाँ पर उनमें कौन सा ओर्गन होगा कैसे वो ब्रीध करेंगे तो वो दो चीजों पर डिपेंड करता है किस कि अब लेवल ओफ और्गिनेजिशन मुझे साइब बताने की जरूत नहीं है वही है कि क्या केवल सेल्स है क्या टीश्यू है क्या ओर्गन है या फिर पूरा ओर्गन सिस्टम है तो इन दो चीजों पर डिपेंड करती है कि ब्रीधिंग कैसे होगी चलिए लोवर इन वर्टी लेवल और टीश्यू लेवल लगबग यही चलता रहता है तो वहां पर उनके अंदर क्या होता है आपकी डारेक्ट डिफ्यूजन होती है पूरी बोडी सर्फेस से जैसे यहां पर ऑक्सिजन आई यही से इंसाइड कर्बंडाइक्सट बनी बाहर ऐसे मालों यहां से ऑक्स पर हमारे अंदर यहां पर यही बहुत है यहां पर यहां पर और पूरे बोडी से कहीं से बीजो से बीजो सिंपल डिफिजन हो जाती है Earthworm के अंदर क्या होता है Earthworm आप आता है Arthropoda के अंदर Earthworm use their most cuticle and insect have a network of tubes तो Earthworm जो होता है उसके अंदर most cuticle होता है पहले हम जो हो Earthworm complete पड़ते थे लेकिन कुछ सालों से जो वो Earthworm को हटा दिया इसले बसे नेट में क्योशन वगेरा भी नहीं आते हैं पहले हैं पूरा डिटेल में पढ़ते थे अर्थवों को NCRT के अंदर अभी भी है तो वहाँ पर जो है वो respiratory organ वगेरा थे उनके बारे में discuss भी क्या था तो जो insect होते हैं उनके अंदर क्या होता है तो यह सब क्या करते हैं जो भी atmospheric air है उसको body में लेके आते हैं वहाँ से बापीस बाहर लेके जाते हैं तो simple है अर्थ्रोपोड़ा के अंदर इन्हों ने दो चीज़े बताई है अर्थवों और बाकी अलग insect अर्थवों के अंदर इन्हों मोस्ट क्यूटिकल बताया है अर्थर इंसेक्ट के अंदर इन्हों ट्रेकेल ट्यूब्स बताया है बहुत ही simple simple चीज़े है आगे देखती हैं उसके बाद higher जो organism होते हैं उन में क्या होते है देखें special vascularized structure called gills branchial respiration are used by most of the aquatic arthropod and mollusk whereas vascularized bay called lungs that is pulmonary respiration are used by the terrestrial form of the exchange of gases अब दो चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है सबसे पहला tracheal tube system क्या था जहांपे केवल जो है वो अपकी tubes थी network of tubes था अगर कोई special vascularized structure बन जाता है उनके अंदर जो की aquatic में रहते हैं जो पानी में रहते हैं वहांपे special vascularized structure बनता है उसको हम बोलते हैं गिल और पेर में एक रोते हैं तो गिल्स बोलते हैं तो वहांपर वो जो गिल्स होते हैं उनके द्वारा gases exchange होती है किनके लिए जो आपके water के अंदर रहते हैं like aquatic, arthropod, molluska, various यहांपे जो molluska है और aquatic, arthropod अब अगेरा है उनके अंदर क्या होगा आपे gills देखने को मिलेगे यानि सेपल समझ लीजिए जो भी water के अंदर रहता है वहांपे gills देखने को मिलते हैं बट उससे भी ज्यादा important चीज एक याद रखना branchial respiration तो जो आपका gills के द्वारा अगर exchange होगा तो उस respiration को हम बोलेंगे branchial respiration और अगर यहांपर जो peristrial पे रहता है यानि जो जमीन पर रहता है वहांपर जो vasculized structure है जिनके द्वारा gases exchange होती है उनको हम बोलते है lungs और lungs वाला जो respiration system होता है उसको हम बोलते है pulmonary respiration तो दो respiration में आपको difference याद रखना है कुन कुन सा branchial respiration और pulmonary respiration branchial जो होगा वो aquatic वालों के लिए होगा यानि जो पानी में रहते हैं जो gills use करते हैं जो आपका pulmonary respiration है वो terrestrial वालों के लिए होगा जयानि जो lungs use करते हैं लिखा विए देखे are used by the terrestrial form for the exchange of gases तो lungs terrestrial वालों के लिए और gills aquatic वालों के लिए यहां तक हमने बात की invertebrates के बारे में vertebrates में क्या होगा देखे among vertebrates faeces use gills क्योंगी faeces जो होती है वो पाने में रहती है तो aquatic है तो वो क्या use करेगी gills use करेगी यानि branchial respiration use करेगी whereas amphibians, reptiles, birds and mammals respire through the lungs इसके लावा जो amphibians, reptiles, birds और mammals हैं वो lungs use करते हैं अब आप कहोगे कि जो amphibians होती हैं वो तो water के अंदर भी रह सकते हैं और वो परिस्टेल पर भी रह सकते हैं तो क्या केवल वो lungs use करेंगे जी नहीं देखिए the amphibian like frog can respire through their most skin, cutaneous respiration also तो यहाँ पर जो है वो अगर water वगरा में जा रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं तो अपनी most skin होती है उसके द्वारा भी वो respiration कर सकते हैं और अगर ऐसा कर रहे हैं most skin के द्वारा कर रहे हैं तो उसको बलेंगे cutaneous respiration तो तीन respiration याद रखने हैं branchial, gills में, pulmonary, lungs में cutaneous most skin के द्वारा अगर respiration आ रहे हैं वो cutaneous respiration होगा simple simple सा है क्योंकि ऐसा यह जो bracket में लिखे होते हैं इनसे अभी neat में बहुत ज्यादा question आ रहे हैं और ऐसा question आ भी सकता है कोई बड़ी बात नहीं है चलिए अब हम बात करने वाले हैं human respiratory system के बारे में तो यहाँ पर हम पूरा network देखेंगे आपको थोड़ा सा बता देता हूँ यहाँ पर थोड़ा summarize करके आप बहुत आसानी से आपको बता देता हूँ 3D में भी हम इस चीज़ों को देखेंगे visualize करके simple सा देखे यहाँ पर यह होते हैं हमारे nose trill ओके यहाँ पर यहाँ पर यह जो नाक में pharynx में pharynx का क्या होता है जहाँ पर wind pipe और food pipe दोनों मिलती है फिर यह जो आपको system दिखाए दे रहा है यहाँ पर आजाता है आपका larynx जिसे आप जो है वो क्या मोल सकते हैं sound box भी मोल सकते हैं फिर उसके बाद next जो है हमारा वो आजाता है trachea और trachea क्या होता है जासे जो आपका conduction होगी यानि गैसे जो लंग्स के अंदर जाएगी और जो trachea होते है उस पर cartilaginus होती है जो आगे की तरफ covering होती है बढ़ पीछे की तरफ covering नहीं होती है इसलिए उसको C sept cartilaginus बोलते है उसके बाद यह जो है आपका trachea जाएगा और divide हो जाएगा यह fifth thoracic vertebrator पे जाके divide हो जाएगा अब आप बोलोगी यह vertebrator fifth thoracic क्या होगी तो जो हम vertebral column पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं कि vertebral column यहाँ पर यह होगी पहले फिर यहाँ पर जो thoracic region में चल रही है vertebral column उसकों बोलते हैं क्या thoracic vertebra फिर यहाँ पर जो abdominal के अंदर चलती है वो अलग होती है फिर नीचे अलग होती है तो इसी तरह हमने divide किया हुआ है तो यहाँ पर जो thoracic के अंदर जो vertebral column चल रही है उनको बहुते thoracic vertebra तो जो fifth thoracic vertebra होगी वहाँ पर जाकर tracheal divide हो जाएगा left और right की तरफ यानि अब वो lungs के अंदर जाएगे उसके बाद क्या होगा जो आपका trachea है वो divide होगा वो बनेगा bronchi, फिर वो bronchioles और फिर last में जाके बनेगा LULI तो LULI वाला पार्ट जो होगा वो exchange में काम आएगा और बाकी जो पार्ट होगा वो conduction में काम आएगा यानि गेस को लेके और जाने का काम करेगा exchange वाला जो काम होगा वो mainly LULI और इसकी जो जो भी ducts वगरा है वो काम करेगी तो यह चीज़े आपको clear होगी होगी यह इन्होंने बताए फिर lungs जो है वहाँ पर यह left और right दो lungs होगे और इनके बाहर होगी membrane तो दो membrane होगी inner membrane और outer membrane उन membrane को जो जो एगा बोला जाएगा plural membrane और उनके बीच में होगा fluid और वो fluid क्यों भर रखा है वहाँ पर क्योंकि देखिए lungs तो पूरे दिन जो है वो ऐसा उपर नीचे उपर नीचे चलता रहता है तो उसकी वज़े से जो है अगर friction ज्यादा होगी तो पूरा पता चला कि lungs ही घ्रिस गए तो उसी वज़े से वो friction को reduce करने में काम आता है वहाँ पर जो fluid होता है वो तो यही सब कुछ बताएगा है पहले हम जो इस चीज़ को read कर लेती है diagram देख लेती है फिल 3D में देख लेती है तो आपको 3-3 बार एकी चीज़ समझ में आ जानी चाहिए चलिए स्टार्ट करते है सबसे पहले reading जो बताया है वही होगा देख लिए न चलिए वी हेव ए पेयर ओफ एक्स्टरनल नोस्टिल पेयर का मतलब दो यहाँ पर नोस्टिल होती है ओपनिंग अबाओ दा अपर लिप तो अपर लिप होता है उसके ऊपर ही होती है समझ जो ना ऐसे समझ जो ना इट लीड्स टो ए नेजल चेंबर थ्रू दा नेजल पैसे तो यहाँ पर पहले नेजल पैसे जाता है उसके बाद क्या जाता है अपका नेजल चेंबर आ जाता है वही नोने बताया है, the nasal chamber open into the pharynx, तो यहां पर nasal chamber जो होता है, वो किसमे open होगा आपका pharynx के अंदर, pharynx क्या होता है जहां पर food pipe और wind pipe दोनों मिलती है, a portion of which is the common passage for food and air, यानि pharynx के अंदर आपको दोनों चीज़े मिलेगी, कौन-कौन सी चीज़े मिलेगी, आपको food और air दोनों मिलेगी, the pharynx open through the larynx region into trachea, तो pharynx के बाद आता है, पहले larynx larynx जिसको आप बोलती है, sound box और उसके बाद आता आपका trachea okay, larynx is a cartilaginous box which help in the sound production enhances, is called the sound box तो आपको बताया था, यहां पर यह जो होता है ना, यह क्या आता आपका sound box होता है, इसको larynx बोलीजिए, sound box बोलीजिए, एक ही बात है, उसके बाद स्टार्ट होता है, यहां पर trachea during swallowing glotis can be covered by a thin elastic cartilaginous flap called epiglotis यहां पर एक glotis portion होता है उसको cover कोन करता है, epiglotis जो cartilaginous का बनावा flap होता है यह हमने digestive system के अंदर भी देखा था आज दुबाराद देख लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, अब यह epiglotis क्यों होता है, क्योंकि जब हम swallowing कर रहे हैं, food को अंदर ले जा रहे हैं, तो वो trachea के अंदर ना चला जाए अगर गलती से, हम देखा कई बार क्या बोला जाता है, खाने के time नहीं बोलना चाहिए हम क्या करते हैं, खाना खा रहे हैं, बोलने लगते हैं बोलने लगते हैं, इसका मतलब क्या है हवा बाहर आ रही है बाहर आ रही है, तो epiglotis जो है वो कबर नहीं कर पा रहा है, थोड़ा सा भी अगर food particle मामूली से एक डोट भी अगर food particle का वापर अटकता है तो हमें जो एकदम से जो हो खासी वगर ऐसे आने लगते हैं पानी लग, पानी लग, पानी लग, तो वहाँ पर क्या हो रहा है क्योंकि यहाँ पर जो आपका food pipe है, वो entry लेना चाहता है किसके अंदर, wind pipe के अंदर, और wind pipe कहता है no entry, इसको बाहर निकालो, जब तक वो बाहर नहीं निकलता है तब तक जो process है, वो लगा ही रहता है खासी वाला आपको समझ में आ जुगा हुगा, चलिए the trachea is a straight tube extending up to the mid thoracic cavity which divided the level of the 5th thoracic vertebra into a left and right primary bronchi तो मैंने आपको बताया था, यहाँ पर जो trachea है, वो चलेगी उसको बोलती है, conducting part, वो चलेगा और वो जाकर divide हो जाएगा कहां पर 5th thoracic vertebra एक-एक point को बहुत अच्छे से याद रखना, इस 5th को, 50 याद रखना, 6, 7 तो बगएरा ऐसे याद मत रखना, क्योंकि neat में एक-एक line, एक-एक word मैं हर बार बोलता हूँ बहुत important होता है, तो 5th और इस जो हमारे वर्टी ब्राय है, वो पर जाकर trachea divide हो जाएगा तो वापर क्या बनेगी, ब्रोंकाई, और यहाँ पर जो ब्रोंकाई बनेगी, उनको बोलेंगे ट्राइमरी ब्रोंकाई, और फिर यह प्राइमरी ब्रोंकाई है, वो वापिस divide होगी तो secondary, tertiary, quartnery ऐसे बनती रहेगी, इच ब्रोंकाई undergo repeated division to form the secondary, tertiary, ब्रोंकाई and bronchioles ending up in a very thin terminal bronchioles तो फिर क्या होगा, वापर जो है वो secondary ब्रोंकाई बनेगी, फिर tertiary बनेगी और फिर जाकर वाँपर क्या बनेंगे, ब्रोंकाई बनेंगे, ओके दा ट्रेकिया, primary, secondary and tertiary ब्रोंकाई and initial bronchioles are spotted by incomplete cartilaginous ring, बहुत ही important है trachea है, फिर उसके बाद जो primary bronchioles, फिर जो secondary है, चाहिए वो tertiary है, या फिर जो आपके bronchioles से उनका पहले थोड़ा सा पहले वाला जो पार्ट है, वो सब कुछ जो होता है, वहाँपर sport होती है incomplete cartilaginous ring की, अब आपको गई यह rings क्यों होती है cartilaginous की, क्योंकि देखे, अगर एकदम से ऐसे oxygen मतलब जो हवा का pressure, अब डान, अब डान होता रहते हैं, तो ऐसा ना हो कि जो आपकी trachea वगेरा, जो tubes है, वो collapse हो जाए, मतलब वो आपस में चिपक जाए, ऐसा ना हो, इसलिए वापर cartilaginous जो है, वो rings होती है, बट वो incomplete होती है, यह point भी आप याद रखना, NE 2030 में incomplete का method मैं बता दूँगा भी आपको थोड़ी जेर में, संज़गा गया, चलिए, आगे देख लेते हैं, each terminal bronchial give rise to a number of very thin irregular word and vasculized bag like structure called alveoli, और वहाँ पर फिर bronchials होते हैं, वो terminal होके क्या बनाते हैं, alveoli बनाते हैं, जो कि आपका क्या सा होता है, बहुती thin होता है, irregular वहाँ पर वोल्स होती है, और vasculized bag structure होता है, ओके, the branching network of bronchi bronchials and alveoli comprise the lungs, तो यह सब कुछ कहलाता है lungs, जहाँ पर आपकी bronchi होती है, चाहिए वो primary हो, secondary हो, tertiary हो, और चाहिए वो आपके bronchials और alveoli, यह सब कुछ मिलकर बनाते हैं, किसको, lungs को, ओके, तो अब यहाँ पर जो आपके lungs होता है, उसके बार होती है दो membrane, एक inside की तरफ बिलकुल lungs के पास में, और एक थोड़ी सी outside, थोड़ी सी lung से बाहर, जो वो membrane होती है, उनको बहती है plural membrane, तो देखिए, we have two lungs, which are covered by a double layer plural, तो double layer का मतलब two layer होगी, एक lungs के बिलकुल पास में, एक lung से थोड़ी सी दूर होगी, with plural fluid between them, तो यहाँ पर इनके बीच में, यह जो membrane इनके बीच में, कौन सा fluid बरा होगा, plural fluid बरा होगा, मतलब यह plural membrane है, तो इनके बीच में, जो fluid है, उसका नाम रख दिया plural fluid, अब यह plural fluid क्या करता है, it reduce the friction on the lung surface, the outer plural membrane is please contact with the thoracic, तो simple 5000-バd इनके ब्राइ परसा है, कि यहाँ पर जो fluid है, वो जो friction होता है, उसको कम करने की कोशिस करता है, क्योंकि हमा플ब हमारा जब-जब हम असांस लेते हैं, तो up down, up down, ऐसे होता रहता है, और ऐसे होता रहेremकित तो क्या होगा, simple कि हमारा जब जब हम सांस लेते हैं तो अप डाउन अप डाउन ऐसे होता रहता है और ऐसे होता रहे का तो क्या होगा सिंपल सी है फ्रिक्शन होगा डाउन और उससे क्या होगा फ्रिक्शन होगा फ्रिक्शन होगा फ्रिक्शन होगा फ्रिक्शन होगा तो पता चरह लंग्स ह गिस गए हैं, अब क्या करें, लंग्स ये फट रहे हैं, समझे में आ रहा है, जिसे टायर फट जाते हैं, तो बार-बार गाड़ी के अंदर टायर चेंज करवाने पड़ता है, क्योंकि वो फ्रिक्शन की वज़े से फट गए हैं, यसा अगर लंग्स के साथ होगा, तो बहु अब जो आपका स्टार्टिंग का पोर्चन था, जहांपे आपकी ब्रोंकाई आती है, आपका ट्रेक्या आता है, यह सब कुछ जो पोर्चन थे, यह आपके कहलाते हैं, कंड़क्टिंग पार्ट, मतलब यहां पर एक्सचेंज नहीं होती है, गैसिस, ऐसा नहीं है कि ऑक्स विक्रीटर्ट खंट और रेस्पिरेट्री और ईक्सचेंज पर केंदर होता है, उस पार्ट को हम बोलते हैं, अपका कर्ण घृक्टिंग पार्ट, तो के ब्रों गया है, तो वह कहलाते हैं, आपका कंड़क्टिंग पार्ट, सिम्पल समुख में आग है, ओक्की तग तौ एट्मोस्ट्रीक एर टुद अल्विलाई क्लियर एट फ्रॉम फोरीजन पार्टिकल्स वागेरा है जो मतलब बार से कोई पार्टिकल वागेरा गया उसको स्टॉप करने का काम करता है जिसे आपके नोस के अंदर हेर होते हैं कोई बड़ा पार्टिकल है वो हेर जो हो आपकी नेचुरल जो भी चीज़ यहाते हैं वो कुछ ना कुछ सोच समझ के बनाई होती है तो वहाँ पर वो नोस के अंदर जो एरत है वो ऐसे पार्टिकल आ रहा है उसको वहाँ पर ट्रेट कर दिया इसलिए होते हैं ओके आगे जो आपका म्यूकर्स बगेरा होता है उस तो आप देखोगे आपके बार में कई बार के ऐसा होता है कि नोस में से जो वो ब्लेड आने लगता है अगर आप ऐसे नोस में जाके ऐसे उगल मारते हो ना साफ करते हैं तो आप देखोगे उसमें से ब्लेड आने लगता है क्यों क्योंकि जो एर वो बहुत ज्यादा ड्र और ड्राई होता है तो अंदर की सारी चीजे ड्राई होती है ब्लड वेसल्स उसकी वज़े से क्या तो ब्रेकड़ाउन होके ब्लड आने लगता है तो यहां पर इसलिए उसको हुमिडिफाई करना जरूरी है ओके एयर को और यहां पर बोड़ी टेमपरेचर के बराबर लाना भी जरूरी होता है एयर को एक्चेंज पार्ट इसलिए और यहां पर यह जो आपको ब्लू कलर के अंदर दिखाई दे रहा है यह ट्रेकियल सिस्टम है और यह जो ब्लू कलर के अंदर आपको काटिलेजनेस दिखाई दे रही है वो इनकम्पलीट काटिलेजनेस होती है अब अगर आप यहाँ पर इसको पीछे से देखोगे यहाँ पर यह देखे यहाँ पर cartilaginus यानि वो blue color की लाइने में नहीं दिखाई दे रही है यानि पीछे से वो cartilaginus complete नहीं है यह होता है हमारा tracheal system अब यहाँ पर देखे इसके दोनों तरफ हमें दिखाई देंगे lungs यहाँ पर यह left हो गया और यह right हो गया यहाँ पर इसके बाहर आपको छोटी छोटी यह जो membrane दिखाई दे रही है yellow is color में यह होती है हमारी plural membrane देखे आपको yellow is color में membranous like यह structure दिखाई दे रही है यहाँ पर इनके बाहर पूरा membrane दिखाई गया plural membrane और उनके बीच में दिखाई गया आपको lungs ओके और यह जो आपको red red में दिखाई दे रहा है dome like structure यह है आपका diaphragm ओके तो ऐसा कुछ होता है हमारा lungs diaphragm और tracheal system और इनके बाहर जो lungs के बार में वो plural membrane कुछ ऐसे attach होती है ओके यहाँ पर देखे जो आपको white color के अंदर दिखाई दे रहा है यह आपका larynx है यानि sound box है ओके और यहाँ पर इस larynx के उपर यहाँ पर यह जो आपको flap दिखाई दे रहा है cartilaginus का बनावा यह है आपका epiglottis तो ऐसे कुछ होता है आपका epiglottis ओके यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा हुआ अच्छे से देखे 3D में यह है आपका epiglottis और इसके साइट में यह ligaments है जो इसको attach कर रखे और यहाँ पर यह वाली चीज़ी यहाँ पर यह अलग-अलग ligaments है ओके यहाँ पर यह ligaments क्या करते हैं यह attach रखते हैं तो यहाँ पर यह जो white color में दिखाई दे रहा है यह आपका layerings यानि sound box है यह वापी से आपकी क्या है ट्रेकिया है पर मुझे यहाँ पर यह बताना है कि जो ट्रेकिया है वो आगे जाके ऐसे divide हो जाता है अब देखे हैं कि लंग्स की शेप उसके अंदर देखें ट्रेकिया कैसे divide होता है ओके यहाँ पर यह जो आया आपको केवल ब्रोंकाई जिसमें आपकी primary ब्रोंकाई और आपकी secondary tertiary और ब्रोंकियोल्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर alveoli जो है वो आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं यहाँ पर यह पूरा ऐसे जो है वो branches होती है और यहाँ पर यह जो आपको green, yellow, red, violet वगरा color में दिखाई दे रहे हैं यह पूरा system जो है वो क्या है bronchi और bronchi योल्स अब अगर आप ध्यान से देखो गया हम इसको o zoom करते हैं तो यहाँ पर भी आपको cartilaginus हर एक में देखने को मिल जाएगी क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी जो होती है वो incomplete cartilaginus present होती है ताकि यह जो पूरा conducting system है यह collapse ना हो जाए तो यह सब कुछ है क्या यहाँ पर conducting part अब हम वो diagram देखेंगे question discuss करेंगे और फिर जो है हम आगे चलेंगे चलिए अब हमारे सामने आ चुका है बहुत ही शांदार सा जबरदस्ट सा diagram यहाँ पर सबसे पहले यह बताएगया है epiglottis जो की covering का काम करता है cartilagines flip होता है यहाँ पर यह बताएगया आपका larynx जो कि आपका sound box होता है इसके बाद आपका start हो जाता है यह आपर यह trachea उके उसके बाद यहाँ पर आ जाती है आपके bronchus यानि आपके जो प्राइमरी ब्रोंका यहां पर आ जाती है उसके बाद यहां पर क्या होता है आपके ब्रोंकियोल्स आ जाते हैं फिर वहां पर क्या जाता है आपका अल्वियोलाई आ जाता है ओके यह सब कुछ पार्टिसन किसका है आपका कंड़क्टिंग पार्ट और एक्चेंज पार्ट क fluid ओके और अब इसके नीचे होता है वो होता है diaphragm और यहां पर यह होता आपका heart ओके और यहां पर यह आपका lung कहलाता है पूरा ऐसे अगवरका रखा है और यह cut end of the rib यानि यहां पर rib जो हो cut की दिखाए गया ऐसे rib उपर से नहीं दिखाए गया है अब इस diagram को अच्छे से काफी लंबा दिया है ना the figure show a diagrammatic view of human respiratory system with label A, B and C, D select the option which gives correct identification and main function of the characteristics तो diagram तो same NCRT वाला ही दिया है A, B, C, D दिया हुआ है अभी आप देखिए ध्यान से क्युस्टन आपको पढ़ना पढ़ता है वरना गलतिया हो जाती है देखिए option A है C is alluli thin walled vascular bag like structure for exchange of gases, option B है D lower end of the lung diaphragm pull it down during the inspiration, option C a trachea long tube spotted by complete cardinal shrink for conducting inspired A, and option D है plural membrane surround ribs on both side to provide cousin against rubbing, तो हर एक पोइंट को ध्यान से पढ़िए option A छोड़ देते हैं क्योंकि यही answer है पर B और C और D बताना जरूरी है क्योंकि हम यहाँ पर यह चीज़े discuss कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें चीज़े बताना भी चाहिए कि question कैसे आता है और किस चीज़ को ध्यान में रखना भी चाहिए option B देखिए इन्होंने लिखाए D is the lower end of the lungs जी नहीं जो D है वो खुद diaphragm है lower end of the lungs नहीं तो यह गलत हो जाता है और यहाँ पर diaphragm pull it down जी नहीं वो है ही diaphragm तो वहाँ पर diaphragm उसको क्या pull out करेगा तो इसलिए यह गलत है C मुझे बहुत ही अच्छा लगा यहाँ पर क्योंकि देखिए यह जो है वो ट्रेकिया लगते हैं long tube spotted by complete मैंने का था incomplete एक वर्ड बहुत जरूरी होता है तो incomplete अगर यहाँ पर यह इसा होता ना incomplete cartilage निक फॉर कनेक्टे इन इस पाडेल तो तो यह हो जाता सही बट यहाँ प friction को reduce करने में और जो lungs होते हैं उनको protect करने का काम करती है ओके तो इसलिए यह answer आपका आजाएगा I hope आपको समझ में आ चुकी होगी चीजे चालिए अब हम बात करेंगे thoracic cavity के बारे में अब यहाँ पर देखिए यह है आपकी पूरी thoracic cavity तो यहाँ पर अगर आप पीछे देखोगे यह जो आपको structure दिखाए दे रहे हैं यह vertebral column है तो यह आपर यह देखिए यह first हो गई vertebral column फिर वो second, third, fourth और fifth यापर इस fifth के पास जाकर आपका trachea divide हो जाता है इसके लाब यहाँ पर पीछे तो हो गई आपकी vertebral column और इधर दोनों side हो गई आपकी lateral side क्या हो गई आपकी ribs हो गई, तो यहाँ पर यह जो आपको दिखाए दे रही है, यह तो intercostal muscles है और यह जो white में दिखाए दे रही है, ribs हो गई आपकी, white वाली portion वाली क्या हो गई, आपकी ribs हो गई, तो यहाँ लेटरल side दोनों तरफ ribs हो गई, पीछे हमारी vertebral column हो गई, और यहाँ पर सा आपका diaphragm हो गया, तो इस तरह से यह पूरी थोरे सी cavity बन जाती है, यहाँ पर diaphragm आ गया, यहाँ पर पीछे आपकी vertebral column, और lateral side में क्या गई, आपके ribs आ गई, और यह जो muscles वागेरा है, उसको हम next lecture के अंदर भी देखेंगे, कि intercostal muscles होती है, external और internal वागेरा, उनके बारे में हम बात करेंगे, तो यह था आपका पूरा एक chamber, अब हम यहाँ पर बात करेंगे, जो conducting part होता है, यह जो पूरा थोरे सी cage बन जाता है, उसके नीचे diaphragm, इदर आपकी ribs हो गई, पीछे vertebral column हो गई, यहाँ पर sternum हो गया, तो इस तरह से पूरा एक pack हो जाता है, तो उसके बार anatomically an air tight chamber, air tight का मतलब है कि diaphragm यहाँ पर यह जो thoracic chamber है, इसके अंदर कोई भी change होगा, तो वो directly lungs में change होगा, मतलब यहाँ पर area कम होगा, तो lungs का area कम होगा, और lungs का area कम होगा, तो बाहर air आ जाएगी, अगर हम ऐसा करेंगे, तो यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर जो मा ventral column, तो पीछे से जो वो vertebral column आ चुकी है, यहाँ पर जो lungs को चारों तरफ से घेर लिया गया है, लंस को चारों तरफ से घेर लिया गया गया है, तो देखिए, ventaly by the sternum, तो पीछे आ गई vertebral column, यहाँ पर ventral जो आ गई वो आप गया अपकी sternum laterally by the ribs यहाँ पर यह lateral side में क्या आ गई आपकी ribs आ गई lower side of the dome-shaped diaphragm और नीची की side पर क्या आपका dome-shaped diaphragm ऐसे dome-shaped ऐसा होता है ना ऐसे गुंबद सा वो क्या होगा आपका dome-shaped diaphragm होगा the anatomically set up of the lungs in thoracic is such that any change in the volume of the thoracic cavity will be reflected in the lungs pulmonary cavity यानि यहाँ पर यह ऐसा setup बना गया है कि अगर thoracic के अंदर कुछ भी change आता है यहाँ पर area बढ़ता है तो lungs का area बढ़ेगा यह अंदर चली जगी यह घड़ता है तो lungs का area घटेगा यानि जो भी यहाँ पर effect आएगा यह बहुत ज़्यादा जरूरी है breathing के लिए exchange of gases के लिए अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर यह आपका अलग अलग जो है वो respiration में difference बताएंगे देखिए respiration involves the following step respiration के अंदर अलग-अलग steps होते हैं अंदर breathing उसका एक part है देखिए breathing और pulmonary ventilation by which atmospheric air is drawn in and CO2 rich cellular air is released out यानि सबसे पहले क्या होता है जो oxygen उसको अंदर लो और वाँ पर जो carbon dioxide उसको बाहर निकालो second diffusion of gases O2C2 across allular membrane जो alluli है वहाँ पर क्या करो oxygen जो उसको exchange करो oxygen को blood के अंदर लेके जाओ और carbon dioxide को blood से बाहर लेके आओ transport of gases by the blood अब यहाँ पर जो gases है उनको blood के तुरू पूरे हर एक cell तक हर एक tissue तक पहुंचाओ जो leg का toe है वहाँ से लेकर जो hand की ये finger का ये nails है इस cells तक जो है वहाँ पर हमें पहुंचाना पड़ेगा तो यहाँ पर diffusion of O2 CO2 blood between the blood and tissue और उसके बाद क्या करो यहाँ पर यहाँ पर जो आ चुका है जिस tissue के पाल वहाँ पर क्या करो oxygen इस tissue को दे दो इस cell को दे दो और वहाँ से क्या करो आप CO2 उठा लो अब वो जो O2 आ चुक है उसका क्या करो utilization of O2 by the cells to catabolic reaction catabolic आपको समझ भी आ जाने चाहिए energy बनाएंगे and resultant release of CO2 वहाँ से CO2 को बाहर निकालेंगे तो यह पूरा process आपका respiration कहलाता है इन्होंने साफ साफ बता दिया है breathing उसका एक part है जहाँ पर gases exchange होती है मेली जो position होती है वो आपकी respiration कहला है दिखें लिक भी रखा है cellular respiration as delta in chapter 14 तो respiration in plants वाले के अंदर जो भी cellular respiration के अंदर क्या-क्या जीज़ होती है वो chapter 14 के अंदर हम जो वो discuss भी कर लेते हैं यह सब कुछ यहाँ पर बताया गया है और यह सब कुछ इस वीडियो के लिए अगर आपको यह वीडियो पसंदाई तो लाइक कीजे दोस्तों के साथ सेया कीजे मिलते है जल्दे नेक्स जूरे के साथ तपता के लिए धन्यवाद